कि हम चोटे थे तो यह गाते थे गाना चांद पे होंगे चंदा मामा दूर के दूर के आई नहीं दो तिन दिनों से यह चल रहा था कि यह बगवान यह बगवान मैंने इतने सोशल मीडिया पर ट्वीट डाले हैं ताच वुड़ थू थू जो मेरी मा मेरे मा था मा थे पर काला टीका लगाती थी बच्मत से आज तक वह मैं हम सब लोग कर रहे थे भारत माता की जैव भारत माता की जैव भारत मतलब इस से ज़्यादा खुशी की बात मेरे जिंदगी मे कभी नहीं हुई है कि हम तो जब छोटे थे तो यह गाते थे गाना चांद पे होंगे चंदा मामा दूर के दूर के हैं नहीं तो मैं इस मौके पर सभी देशवास्यों को नतमस्तों को कर उत्खास कर हमारे एसरों के साइंटिस्ट को नतमस्तों को कर परणाम करता हूं और कह उल्हास हर उम्र के लोगों में कभी नहीं देखा है यह कोई क्रिकेट मैच करनी था कोई हौकी मैच करनी था कोई किसी के खास मैच करनी इसका उल्हास और इसका इसका जो एक एक्साइटमेंट थी वह बहुत बहुत जबरदर थी इस हमारे हम सिर्फ चेटर साल पुराने देश है या चेटर साल नए देश है और इन चेटर सालों में हम चांद पे पहुंच गए हैं यह मतलब यह जो एक अचीवमेंट है इसका कोई सानी नहीं है और मेरे जीवनकाल में इसा हुआ है यह एक हिस्ट्री है आज मैं यह जंडा भारत का तेनंगा हाथ में लेकर खड़ा हूं आज से सौ साल बाद पहले बाद लोग कहेंगे कि आरे यह थे यहां पर उन्होंने भारत माता की जया और वंदेवात्रम बोला था यह चांद पे पहुंचने का भारत की इतियासिक जीत का इसका जो श्रे है यह सारे एक सो चालीस करोड भारतवासी जो हिंदुस्तान में रहते हैं और ना जाने कितने करोड भारतवासी जो विदेशों में रहते हैं आज सबका नत्मस्तक जो सबका जो मस्तक है वो उपर हो गया होगा can you imagine a person an Indian walking anywhere in the world today and everybody else looking at him कि यह जा रहा है वो भारतवासी यह जा रहा हो हिंदुस्तानी जिसका मुल्क हम अकेले पहले देश हैं जो साउथ में लैंड की हैं तो we are the first people who have landed there I am very emotional I am very moved जब यह हुआ आज से थोड़ी देर पहले 10-15 मिट मिट पहले तो तब तो मेरी आँखों में आसू थे अभी मैपको करूबियान इंडियन टोड़े हैं हमें देखा 15 मिट से तालियां बजा रहे हैं तीवी के सामने बैट के बहुत हुश है हां सर तालियां तो जिन्दीगी भर बजेंगी यह शन जो है हर भारतवासी को याद रहने वाला है क्योंकि आज 140 करोड भारतवासी जो है वह अपने टीवी के सामने अपने मुबाइल के सामने ऐसे किसी वी अंतर के सामने बैटे देख रहे होंगे और वो अभी भी टीवी चल रहा है और खुशियां लोग मना रहे हैं अभी तो शुरुवात हुई है इस खुशी का जश्शन कब तक चलता रहेगा यह वाकई एतिहासिक है हिस्टोरिकल है और यह तालियां जो है यह दिल की धड़कने हैं हालांकि हाथों से बजरी हैं मगर जो दिल में धड़कने हो रही हैं वो हर धड़कन जो कह रही है वो चाती कितनी वाकई उनकी चाती जो है कितनी चौड़ी होगी कितना उनका उनको गर्व महसूस हो रहा हो उन सब देशों के लिए, he is must be, he represents us, he represents so many Indians all over the world, especially people living in India, उनके लिए गर्ब की बात है, उनके scientists कैसे पहुँचे और इस बार एक अजीब सा जोश था कि दो तिन दिनों से ये चल रहा था कि ये बहुआन, बहुआन, मैंने इतने सोशल मीडिया पर ट्वीट डाले हैं, ताच वुर्थू थू जो मेरी मा मेरे मा था, मा थे पर काला टीका लगाती थी बच्मन से आज तक, वो मैं हम सब लोग कर रहे थे, तो ये परदान मंत्री, जितने भी scientists यहां पर बढ़े हैं, और कितने साधारन किसम की लोग हैं, और आज सब की मेहनत रंग लाई है, आपने घर में पूजा भी किया, मैंने सुभा पूजा की और मैं आम तो पर भगवान से बहुँ ज़्यादा कर जाए, प्लीज, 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 सब भवानों को याद कर लिया मैंने, और सब घंटियां, मंटियां, सब जगा पजा दी, सब धूप, अगरबत्ती, सब मंत्रुचारन कर दिये, और अभी देखते रहिए, डीवी भारती समचार, नजर हर खबर पर